जैसे कि आप लोग जानते हैं, हमने लास्ट क्लास में एनिमेलिया किंगडम के पहले फाइलम पॉरीफेरा के कुछ सेलिएंट फीचर देखे। अगर आपने वो सेलिएंट फीचर नहीं देखे हैं तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप लिंक में जा करके उस वीडियो को देख सकते हैं। उससे पहले हम एक नज़र सिलेबस की ओर डालते हैं, हम एक्चुअली पढ़ क्या रहे हैं। तो हम पढ़ रहे हैं जानवरों के कुछ प्रमुख समूह और उनके बेसिकली सेलिएंट फीचर हम पढ़ रहे हैं। तो आज हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट फोर फाइलम के कुछ सेलिएंट फीचर जो कि हैं नाइडेरिया, टीनोफोरा, प्लेटीहेलमिन्थीस, एक्सहेलमिन्थीस। और ये है हमारा आज का पहला टॉपिक और हमारा दूसरा फाइलम नाइडेरिया। तो जैसे कि आप ये ब्यूटीफुल से दो पिक्चर आप इसमें देख सकते हैं, ये दोनों नाइडेरिया के मेंबर हैं। पहला है सी एनिमनी, दूसरा है हाइड्रा। इसके कुछ और एग्जाम्पल्स भी हैं जो कि आप यहाँ देख सकते हैं, hydra, sea anemone, jellyfish, box jelly and corals. और ये कुछ इसके सेलिएंट फीचर हैं, यानी कि कुछ विशेषताएं जो कि नाइडेरियंस की होती हैं। इनके पास एक स्टिंगिंग सेल होते हैं जिनको हम नाइडोब्लास्ट बोलते हैं और ये बहुत जहरीले होते हैं। ये बेसिकली इसका यूज़ फूड को कैप्चर करने के लिए और उनको खाने के लिए यूज़ करते हैं। सारे के सारे नाइडेरियन जो होते हैं वो एक्वेटिक होते हैं, मोस्टली मेरीन होते हैं। इनकी बॉडी रेडियली सिमेट्रिकल होती है, जो कि हमारा थर्ड पॉइंट है। यानी कि ये एक बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन है जिसके बेसिस पे एनिमेलिया किंगडम के जो फाइलम होते हैं इनको हम क्लासीफाई करते हैं। डिटेल में मैं इसके बारे में अपनी नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। रेडियली सिमेट्रिकल यानी कि आप जैसे देख सकते हैं फर्स्ट पिक्चर जो है सी एनिमनी की, इसमें अगर टॉप व्यू से देखें, ऊपर से देखें तो दो एक्सिस दिखाई देते हैं, यानी कि दो प्लेन। तो दो प्लेन दिखाई देते हैं एक्स और वाई। किसी भी एक प्लेन के अबाउट अगर आप इसको कट करते हो, जो कि इसमें शो किया गया है, तो दो इक्वल पार्ट्स में ये डिवाइड हो जाएगा। इसी को बोलते हैं रेडियली सिमेट्रिकल, यानी कि रेडियस के अकॉर्डिंग इसकी सिमेट्री देखने को मिलती है। और ये एक ही नहीं, ये इसके सारे जितने भी इसके मेंबर होते हैं, sea anemone, hydra, jellyfish, box jelly, corals, इस सारे के सारे मेंबर इस रेडियली सिमेट्रिकल फीचर को शो करते हैं। फोर्थ पॉइंट है हमारा कि इनकी body two layer of cells बनी होती है, इसीलिए इनको डिप्लोब्लास्टिक बोलते हैं। इनमें मिडिल लेयर नहीं पाई जाती और मिडिल लेयर की जगह इनमें कुछ फ्लूइड पाया जाता है जिसको बोलते हैं मेसोग्लिया। बेसिकली होता क्या है कि बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन होता है जर्म लेयर के आधार पे भी। तो जर्म लेयर जो होती हैं वो तीन तरीके की होती हैं। सबसे टॉप की होती है एक्टोडर्म, मिडिल वाली मेसोडर्म एंड लास्ट एंडोडर्म। तो जो मेसोडर्म जो होती है वो इन स्पीसीज में, नाइडेरिया के मेंबर्स में मेसोडर्म नहीं पाई जाती है। इसके अलावा इसमें एक जेल भरा होता है जिसको बोलते हैं मेसोग्लिया। तो जिसमें केवल दो जर्म लेयर पाई जाती हैं उनको बोलते हैं डिप्लोब्लास्टिक।
फिफ्थ पॉइंट में चलते हैं। फिफ्थ पॉइंट कहता है कि इसमें जो रिप्रोडक्शन होता है वो बेसिकली एसेक्सुअल होता है, लेकिन कुछ मेंबर्स ऐसे हैं इस फाइलम के जिसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी देखने को मिलता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बडिंग के फॉर्म में होता है, तो ये भी आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सिक्स पॉइंट में चलते हैं। सिक्स पॉइंट कहता है tissue level of organisation present. जैसे कि मैंने आपको बताया था कि कुछ स्पीसीज होती हैं जो हमने पॉरीफेरा पढ़ा था उसमें सेलुलर लेवल ऑर्गेनाइजेशन था, बट यहाँ पर नाइडेरिया के मेंबर में इन्होंने इवोल्यूशन किया और इनमें टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन प्रेजेंट होता है, यानी कि सेल से बनती है टिश्यू, यानी कि इनमें टिश्यू पाए जाते हैं, इनमें ऊतक पाए जाते हैं। सेवन पॉइंट कहता है कि इसमें ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान होता है। अब ये ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान क्या है? Blind sac body plan means इनका जो खाना है वो माउथ से तो जाता है, लेकिन डाइजेशन के बाद इनका खाना वापस माउथ से ही बाहर आता है, यानी कि इनका जितना भी मल है वो माउथ से ही बाहर आता है, यानी कि इनके पास एनस प्रेजेंट नहीं होता, लाइक ह्यूमन बीइंग इनके पास एनस प्रेजेंट नहीं होता। तो ये पॉइंट भी आप नोट करेंगे। अब है हमारा थर्ड फाइलम जो कि है टीनोफोरा। टीनोफोरा का मेंबर आप देख सकते हैं कॉम जेली। दोनों ही पिक्चर कॉम जेली की हैं। ये पिक्चर जो है ओशियन के अंदर की है कि ओशियन के अंदर ये कैसा दिखाई देता है। और सेकंड पिक्चर जो आप देख सकते हैं ये कॉम जेली के कुछ पार्ट्स के नाम हैं, ये कुछ इसके टेंटिकल्स हैं और ये कुछ टेंटिकल सील्ड हैं इसकी जो ऊपर की कवर होती है वो। टीनोफोरा के कुछ salient feature देख लेते हैं, कुछ विशेषताएं। टीनोफोरा जो होते हैं ये बेसिकली ट्रांसपेरेंट इनकी बॉडी होती है, यानी कि इनकी बॉडी के आर पार देखा जा सकता है। ये भी रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं, इनका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन भी रेडियली सिमेट्रिकल है लाइक नाइडेरिया। इनकी बॉडी भी टू लेयर से बनी होती है, यानी कि ये भी डिप्लोप्लास्टिक होते हैं। आपको बस डिप्लोब्लास्टिक याद रखना है क्योंकि एग्जाम में जब एमसीक्यू आएगा तो एमसीक्यू में कुछ ऑप्शंस होंगे जो कि होंगे डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक, तो आपको डिप्लोब्लास्टिक में टिक करना है। इनमें भी जो मिडिल लेयर होती है वो नहीं प्रेजेंट होती है। मिडिल लेयर की जगह एक जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है जिसको हम मेसोग्लिया बोलते हैं, यानी कि ये कोई सेल से नहीं बना होता है, ये जेली होती है। सेल से केवल अपर और बॉटम लेयर बनी होती है, जो मिडिल लेयर होती है वो जेली लाइक स्ट्रक्चर होता है बस। थर्ड पॉइंट है, इसमें भी टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन होता है, यानी कि कहीं ना कहीं सिमिलर है ये नाइडेरिया के। इसमें भी blind sac body plan present होता है लाइक नाइडेरिया। ब्लाइंड सैक मैंने आपको बताया कि माउथ से ही ये अपना फीड करते हैं खाने को और माउथ से ही डाइजेस्ट होकर खाना बाहर आता है, यानी कि एनस प्रेजेंट नहीं होता है, यानी कि इनमें कंप्लीटली एलिमेंट्री कैनाल डेवलप नहीं होती है।
ऑल टीनोफोराज आर मेराइन, यानी कि जितने भी टीनोफोरा होते हैं कंप्लीटली ये मैरीन होते हैं, जबकि जो सारे के सारे नाइडेरिया जो थे वो हमारे मैरीन नहीं थे, कुछ फ्रेश वाटर में भी पाए जाते हैं। लेकिन इसमें एक प्रॉपर्टी होती है जो कि इनको नाइडेरिया से अलग करती है, वो है इनकी बायोल्यूमिनेंस प्रॉपर्टी। बायोल्यूमिनेंस प्रॉपर्टी यानी कि इनमें लाइट एमिट करने की एक प्रॉपर्टी होती है, तो ये लाइट एमिट करते हैं। जैसे कि आप इस इमेज में देख सकते हैं कि ये कॉम जेली जो है वो लाइट एमिट कर रही है, तो जिससे ये काफ़ी ब्यूटीफुल दिखते हैं। अब हमारा फोर्थ फाइलम है प्लेटी हेलमिन्थीस। प्लेटी हेलमिन्थीस के कुछ एग्जाम्पल जैसे कि आपके सामने हैं, प्लेनेरिया, लिवर फ्लूक, टेपवॉर्म। ये सारे के सारे पैरासाइट्स हैं और ये इनकी कुछ सेलिएंट फीचर हैं, कुछ विशेषताएं हैं। इनकी बॉडी डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होती है। डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड का मतलब है, डोर्सल मतलब होता है पीठ, जैसे कि ह्यूमन बीइंग की जो पीठ होती है उस एरिया को बोलते हैं डोर्सल, और जो फ्रंट वाला पोर्शन होता है जिसमें चेस्ट होती है उसको बोलते हैं वेंट्रल। तो डोर्सोवेंट्रली यानी कि इनकी बॉडी जो होती है वो फ्लैटेंड होती है, बेसिकली सपाट होती है। जैसे कि टेपवॉर्म हो गया, लिवर फ्लूक हो गया, प्लेनेरिया हो गया, इन सभी की बॉडी डोर्सोवेंट्रली फ्लैटेंड होती है। ये ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, यानी कि ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब तीनों की तीनों जर्म लेयर इनमें पाई जाती हैं, जो कि हैं एक्टोडर्म, मेसोडर्म, एंडोडर्म। तीनों जर्म लेयर इनके पास होती हैं और ये पहले फाइलम है जिनके पास ये तीनों जर्म लेयर पाई गई थी और जो ट्रिप्लोब्लास्टिक कहे गए थे। तो प्लेटी हेलमिन्थीस से शुरू हुआ था, उसके बाद एक्स हेलमिन्थीस से फर्दर आगे कॉर्डेटा तक ये ट्रिप्लोब्लास्टिक सिस्टम चला था। थर्ड पॉइंट है, ये बायलेटरल सिमेट्री इनके पास होती है। बायलेटरल सिमेट्री ये एक अलग तरीके की सिमेट्री है, ये ह्यूमन बीइंग में भी पाई जाती है। बायलेटरल सिमेट्री यानी कि जो ह्यूमन बीइंग को किसी भी एक एक्सिस के अबाउट अगर कट करेंगे वो एक्सिस फिक्स है, यानी कि अगर उसी एक्सिस के अबाउट कट किया जाएगा स्पीसीज को तो ही वो दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड होगा, अदरवाइज नहीं होगा। ह्यूमन बॉडी को ही देख लो, वो अगर हम जेड एक्सिस के अबाउट कट करते हैं तो ही हमें दो इक्वल पार्ट मिलते हैं, यानी कि एक हाथ इस साइड, एक हाथ दूसरी साइड, एक राइट लेग अलग, लेफ्ट लेग अलग, यानी कि एक ही एक्सिस, वो एक्सिस फिक्स है, तो बायलेटरल सिमेट्री वो होती है। बाकी इसका डिटेल मैं आपको अगली वीडियो में दूंगा, जिसमें मैं आपको बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन बताऊंगा, साथ ही साथ जर्म लेयर के बारे में भी बताऊंगा। नेक्स्ट पॉइंट है, इनकी बॉडी सॉफ्ट होती है। जैसे कि आप इस पिक्चर को देख सकते हैं, ब्यूटीफुल क्रिएचर जो कि ये है लिवर फ्लूक, इसको देख सकते हैं, इसकी बॉडी जो है बहुत सॉफ्ट होती है। इनमें जो लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है वो ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है, यानी कि एक लेवल ऊपर, टीनोफोरा से एक लेवल ऊपर इनमें ऑर्गन फॉर्म होने शुरू हो जाते हैं। आगे इसके आगे जितने भी फाइलम आए हैं उनमें ऑर्गन से बना एक प्रॉपर ऑर्गन सिस्टम मिलेगा आपको देखने को।
इनके पास कोई भी बॉडी कैविटी नहीं होती है, इसीलिए इनको एकोलमेट बोलते हैं। इनके पास कोई बॉडी कैविटी नहीं होती, इसीलिए एकोलमेट बोलते हैं। अब कोलम भी एक बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन होता है, जिसके फर्दर तीन पार्ट होते हैं, एकोलमेट, स्यूडोकोलम और ट्रू कोलम। तो जो हमारा ये स्पीसीज है प्लेटीहेलमिन्थीस, ये एकोलमेट होता है, इसमें कोई कैविटी नहीं होती है। कैविटी को आप ऐसे मान सकते हैं जैसे कि जो हमारी बॉडी होती है उसका आउटर लेयर और सबसे इनर लेयर हमारी बॉडी में होता है एलिमेंट्री कैनाल यानी फूड पाइप। उसके बीच का जितना भी पार्ट है जिसमें हमारे ऑर्गन्स होते हैं, अगर उसको हटा दिया जाए तो बीच में कैविटी बन जाएगी, तो उसको बोलते हैं बॉडी कैविटी। तो बेसिकली जो हमारा जो प्लेटीहेलमिन्थीस होता है इसके पास कोई बॉडी कैविटी नहीं होती है। इसके बॉडी कैविटी के अलावा इसमें एक सेल से भरा हुआ मैटर होता है जिसको हम बोलते हैं पैरेन्काइमा। ठीक है, तो पॉइंट सेवन जो हमारा है वो है ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान। जैसे कि हमने प्रीवियस फाइलम है उसमें भी देखा, ब्लाइंड सैक बॉडी प्लान होता है, यानी कि माउथ से खाना जाता है और माउथ से ही डाइजेस्ट होकर बाहर आता है, यानी कि कोई एनस प्रेजेंट नहीं है, इसमें भी एनस प्रेजेंट नहीं है। एट्थ पॉइंट है, इसमें जो नर्वस सिस्टम होता है वो प्रेजेंट है। प्रिमिटिव यानी पहले से ही, यानी प्राचीन से ही जब ये स्पीसीज डेवलप हुई थी तभी से इसमें एक नर्वस सिस्टम था। नाइन्थ पॉइंट है, इसमें जो रिप्रोडक्शन होता है वो दोनों होता है, सेक्सुअली भी होता है, सेक्सुअली भी होता है। पॉइंट टेन है, इसका mode of nutrition heterotrophic mode of nutrition है। जितने भी एनिमेलिया किंगडम के फाइलम है सभी के सभी हेटेरोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन है। कोई भी अपना खाना खुद नहीं बनाता है, केवल जो अपना खाना खुद बनाते हैं वो है प्लांटे किंगडम के, जो कि हम आगे कभी डिस्कस करेंगे। अब देखते हैं फिफ्थ फाइलम जो कि है एस्केलमिन्थीस। एस्केलमिन्थीस का जो मेंबर है वो है एस्कैरिस। एस्कैरिस जो कि ऐसा पैरासाइट है जो कि ह्यूमन बॉडी के इंटेस्टाइन में पाया जाता है। इसके फर्दर और भी एग्जाम्पल हैं जैसे कि hookworm, pinworm, Guinea worm और intestinal round worm. Intestinal round worm क्या है? एस्कैरिस ही इंटेस्टियल राउंड वॉर्म है, जिसकी फोटो आप देख सकते हैं, जिसमें दोनों एस्कैरिस हैं जो कि एक एडल्ट मेल है, एक एडल्ट फीमेल है। इनकी एवरेज लेंथ भी यहाँ पर दी गई है, adult male up to thirty centimetre तक हो सकते हैं। ये हमारे इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं, बेसिकली स्मॉल इंटेस्टाइन में पाए जाते हैं। और जो एडल्ट फीमेल हैं ये twenty two to thirty five centimetre long हो सकते हैं। इसका माउथ जो होता है फ्रंट में होता है और इनमें एनस प्रेजेंट होता है। अगर एनस प्रेजेंट होता है यानी कि इनमें फुली डेवलप एक एलिमेंट्री कैनाल भी जरूर होगी, जो कि आप देख सकते हैं। तो आइए इसके कुछ salient features पढ़ते हैं, यानी कुछ विशेषताएं। ये मेरीन और फ्रेश वाटर एनिमल्स हैं, यानी कि ये मरीन में भी पाए जाते हैं, ये फ्रेश वाटर में भी पाए जाते हैं। इनकी सिमेट्री जो होती है इनमें बायलेटरल सिमेट्री होती है, लाइक ह्यूमन बीइंग। यानी कि इससे पहले भी जो हमने पढ़ा था प्लेटीहेलमिन्थीस, उसमें भी बायलेटरल सिमेट्री थी और इसमें भी बायलेटरल सिमेट्री है। यानी कि प्लेटीहेलमिन्थीस के बाद में जितने भी फाइलम आने लगे उन सब के पास बायलेटरल सिमेट्री थी लाइक ह्यूमन बीइंग।
इसमें जर्म लेयर जो होती है वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होती है। जैसे कि प्लेटी हेलमेंथीज में भी हमने पढ़ा, उसमें भी ट्रिप्लोब्लास्टिक जर्म लेयर होती है, वैसे एस्क हेलमेंथीज में भी ट्रिप्लोब्लास्टिक जर्म लेयर होती है। इसका ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है ऑर्गेन सिस्टम, यानी कि इसके बाद के जितने भी फाइलम हैं सबके पास फुली डेवलप ऑर्गेन सिस्टम है। फिफ्थ पॉइंट है, ये नॉन सेगमेंटेड होते हैं, यानी कि थ्रू आउट द लेंथ इनमें कोई सेगमेंट नहीं होते, जबकि जो हमारे प्लेटी हेलमेंथीज होते हैं उनमें सेगमेंट्स होते हैं, इनके पास कोई सेगमेंट नहीं होते हैं। जैसे कि आप इस पिक्चर में देख सकते हैं, कोई सेगमेंट नहीं है throughout the length. Next point है, इसमें कोई रेस्पिरेटरी सिस्टम नहीं होता है, सर्कुलेटरी सिस्टम भी नहीं होता है। इसका जो नर्वस सिस्टम होता है वो भी पुअरली डेवलप होता है। कोलम की बात करते हैं, जो कि एक पार्ट है बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन का। तो जैसे कि हमने बताया तीन कोलम होते हैं, एक कोलम, ट्रू कोलम और सूडो कोलम। तो इसके पास जो होता है वो सूडो कोलम होता है। इसका मतलब है इसमें कैविटी तो होती है, लेकिन कैविटी में मेसोडर्म की लाइनिंग नहीं होती है, और ये केवल एक्स हेलमिन्थीज में होता है, यानी कि सूडो कोलम जो है केवल एक फाइलम में है, वो भी एक्स हेलमिन्थीज है। ये पॉइंट आप नोट करना, आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। टेन पॉइंट पे चलते हैं, जो कि है कि इसमें जो, जैसे कि आपको पता है कंप्लीटली एलिमेंट्री कैनाल डेवलप होती है, तो इसमें बॉडी प्लान जो होता है इसका वो tube within tube body plan होता है। इसमें एनएस भी प्रेजेंट होता है। ट्यूब विद इन ट्यूब मतलब ह्यूमन बीइंग में देख सकते हैं आप, जैसे हमारी जो बॉडी है अगर उसको एक ट्यूब माने तो इंटरनल जो पार्ट है इसका, यानी कि बॉडी के अंदर जो हमारा फूड पाइप होता है उसको भी एक ट्यूब मान लें अगर, तो tube within tube body plan बोल सकते हैं हम इसे। तो सिमिलर टू ह्यूमन बीइंग इनमें भी tube within tube body plan होता है। नेक्स्ट पॉइंट में चलते हैं, जो कि आखिरी पॉइंट है, और ये बताता है कि इसमें एक थिक कटिकल होता है, थिक कटिकल जो कि बना होता है स्क्लेरोप्रोटीन का। थिक कटिकल यानी कि इसकी जो आउटर सरफेस होती है वो रफ सी होती है थोड़ा, वो सॉफ्ट नहीं होती, लाइक प्लेटी हेलमिन्थीज, प्लेटी हेलमिन्थीज की तरह सॉफ्ट नहीं होती है, थोड़ा रफ होती है।
तो फ्रेंड्स, आज के session में इतना ही। नेक्स्ट session में मैं आपके लिए लेके आऊँगा basis of classification, level of organisation and body plan. इनको थॉरली हम समझेंगे कि ये होता क्या है। और अगर ये session आपको पसंद आया है तो इस session को लाइक करिए, मेरे चैनल को Subscribe करिए और शेयर करिए उन सभी फ्रेंड्स के साथ जो forester की तैयारी कर रहे हैं। धन्यवाद।